दोस्तों, क्या आप भी share market में trading करते हैं और जो trading के ऊपर ब्रोकरेज चार्जेस लगते हैं वो आपको चुभते हैं, तो फिर ये वीडियो आपके लिए खास रहने वाला है। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं Shoonya by Finvasia के कमाल के ब्रोकरेज प्लान के बारे में, जहां पर आपको बोला जाता है कि आपके कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। अगर आप इक्विटी में ट्रेड करते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शन यानी एफ एंड ओ में ट्रेड करते हैं, करेंसी या फिर आप जो है कमोडिटी में ट्रेड करने वाले हैं, तो ये वीडियो आपके लिए खास रहने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में Shoonya Brokerage calculator का यूज कर कर हम जानेंगे कि इन सेगमेंट में एक हजार रुपए की कंप्लीट ट्रेड पे शून्य में आपको कितना चार्ज पे करना पड़ सकता है। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आपके फायदे का होने वाला है। वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक जरूर देख लेना। अगर आप शून्य के अंदर डीमैट अकाउंट ओपन करने की सोच रहे हो या खोल चुके हो। दोस्तों, ना तो ये कोई पेड वीडियो है, ना कोई स्पॉन्सर वीडियो है, और ना मैं Shoonya app या कंपनी को यहाँ पर डी फ्रेम करने की कोशिश कर रहा हूँ, ना मेरा कोई ऐसा इंटेंशन है। सबसे पहले हम जो है दोस्तों यहाँ पर ओपन करने वाले हैं Shoonya Brokerage calculator, जो इनका ऑफिशियल कैलकुलेटर है उसको यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले हम जो है कमोडिटीज ब्रोकरेज चार्जेस को जो है कैलकुलेट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले कमोडिटीज एमसीएक्स पर क्लिक करते हैं। बाय एंड सेल प्राइस दोस्तों यहाँ पर वन हंड्रेड रुपीज रखने वाले हैं। क्वांटिटीज जो है यहाँ पर हम जो है टेन रखते हैं, क्योंकि हमको यहाँ पर एक हज़ार रुपये की ट्रेड पे जो है चार्ज कितना लगता है शून्य के अंदर ये चेक करना, ये देखना है। इसके बाद हम जो है कैलकुलेट नाउ पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो टोटल कॉस्ट ऑफ ट्रेड है सत्रह पैसे है। अब इन चार्जेस को जो है एक्सेल फाइल में नोट कर लेते हैं। इसके बाद जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करते हैं और बाकी जो है सारी चीजें सेम रखते हैं, जो बाय सेल प्राइस सेम रखते हैं, क्वांटिटी सेम रखते हैं। कैलकुलेट नाउ पे क्लिक करते हैं। टोटल कॉस्ट ऑफ ट्रेड यहाँ पर एक रुपया उनहत्तर पैसे लगने वाला है, यानी one point six nine rupees यहाँ पर लगने वाला। अब इन चार्जेस को भी एक्सेल फाइल में नोट कर लेते हैं और इसके बाद हम जो है यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं करेंसी में फ्यूचर के लिए चार्जेस कैलकुलेट करके देखते हैं। बाय एंड सेल प्राइस यहाँ पर वन हंड्रेड रुपीज रखने वाले हैं, क्वांटिटी यहाँ पर टेन रखने वाले हैं। एनएससी में ये ट्रेड करते हैं और कैलकुलेट नाउ पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टोटल कॉस्ट ऑफ ट्रेड है वो आती है दो पैसे, जो कि बहुत कम है। अब इन चार्जेस को भी एक्सेल फाइल में नोट कर लेते हैं। अब दोस्तों हम जो है कैलकुलेट करने वाले हैं, करेंसी ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और बाकी सभी चीजें सेम रखते हैं जो हमने पहले वाले सेगमेंट में रखा है। कैलकुलेट नाउ पे क्लिक करते हैं। टोटल कॉस्ट ऑफ ट्रेड यहाँ पर आपकी आती है तिरासी पैसे यानी तिरासी पैसे। अब इन चार्जेस को भी एक्सेल फाइल में नोट कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम जो है इसके बाद कैलकुलेट करने वाले हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन सेगमेंट में ट्रेड करते हैं तो वहां पर क्या चार्ज लगते हैं इसको कैलकुलेट करते हैं Shoonya app के अंदर। फ्यूचर सेलेक्ट करते हैं, बाय एंड सेल प्राइस यहाँ पर एक सौ रुपये यानी वन हंड्रेड रुपीज रखते हैं। क्वांटिटी यहाँ पर टेन रखते हैं, एनएससी में ये ट्रेड करने वाले हैं और कैलकुलेट नाउ पे जो है क्लिक करते हैं। टोटल कॉस्ट ऑफ ट्रेड यहाँ पर आपकी आप देख सकते हैं पंद्रह पैसे यानी फिफ्टीन पैसे आती है। अब इन चार्जेस को भी जो है एक्सेल फाइल में नोट कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और बाकी जो आ, सभी रेशो सेम रखते हैं, buy sell price quantity same रखते हैं, एनएससी में ट्रेड करने वाले कैलकुलेट नाउ पे क्लिक करते हैं। टोटल कॉस्ट ऑफ ट्रेड यहाँ पर एक रुपया पचहत्तर पैसे आती है यानी वन पॉइंट सेवन फाइव रुपये यहाँ पर आपके चार्जेस लगते हैं। अब इन चार्जेस को भी एक्सेल फाइल में नोट कर लेते हैं। दोस्तों अब तक हमने Shoonya app के अंदर जो है कमोडिटीज के अंदर, करेंसीज के अंदर और फ्यूचर एंड ऑप्शन में एक हजार रुपए की कंप्लीट ट्रेड पे कितने चार्जेस यहाँ पर लगते हैं, Shoonya app का जो ब्रोकरेज कैलकुलेटर है उसमें कैलकुलेट करके देखा। लेकिन हम में से ज्यादातर लोग जो ये जानना चाहेंगे अगर Shoonya app के अंदर हम जो है इक्विटी इंट्राडे या डिलीवरी में ट्रेड करते हैं तो उस सेगमेंट में एक हजार रुपए की कंप्लीट ट्रेड पे यानी बाय एंड सेल ट्रेड पे Shoonya app के अंदर कितने चार्जेस लगते हैं उसको जरूर जानना चाहेंगे। तो दोस्तों अब इसको जो हम यहाँ पर कैलकुलेट करने वाले हैं। डिलीवरी पे क्लिक करते हैं, बाय एंड सेल प्राइस यहाँ पर सेम रखने वाले हैं वन हंड्रेड रुपीज और क्वांटिटी यहाँ पर जो टेन रखते हैं, एनएससी में ट्रेड करते हैं और कैलकुलेट नाउ पे क्लिक करते हैं। टोटल कॉस्ट ऑफ ट्रेड यहाँ पर दो रुपए आठ पैसे आती है। अब इन चार्जेस को एक्सेल फाइल में नोट कर लेते हैं। यहाँ पर इक्विटी डिलीवरी में आपने देखा कि दो रुपए आठ पैसे चार्ज लगते हैं। इसके बाद इंट्राडे पे क्लिक करते हैं, बाय एंड सेल प्राइस जो है सेम वन हंड्रेड रुपीज रखने वाले, क्वांटिटी टेन रखते हैं, एनएससी में ट्रेड करने वाले हैं। कैलकुलेट नाउ पे क्लिक करते हैं। टोटल कॉस्ट ऑफ ट्रेड दोस्तों यहाँ पर इस सेगमेंट में इक्विटी इंट्राडे के अंदर आप जो है पे करने वाले हो तैंतीस पैसे। अब इन चार्जेस को भी एक्सेल फाइल में नोट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस एक्सेल फाइल को देखकर पता चलता है कि सबसे कम चार्जेस एक हजार रुपए की बाय एंड सेल ट्रेड में करेंसी फ्यूचर में लगते हैं जो है आपके दो पैसे, और सबसे ज्यादा चार्जेस Shoonya app के अंदर इक्विटी डिलीवरी में लगते हैं एक हजार रुपए की trade buy and sell complete जब करते हैं दो रुपए आठ पैसे। दोस्तों अगर आप भी ब्रोकर चार्जेस से परेशान हैं तो Shoonya by Finvasia एक बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। जैसे कि मैंने इस वीडियो में आपको बताया, कैलकुलेट करके दिखाया कि उनका जो ब्रोकरेज चार्जेस है काफी कम है। देखिए अपना पैसा बचाना किसे अच्छा नहीं लगता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना, कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप कौन सा ब्रोकर यूज करते हैं या आपका फेवरेट ब्रोकर कौन सा है, Shoonya app आपको कैसा लगता है। और हाँ, इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर यहाँ तक आ गए हैं, इस टाइप का कंटेंट देखना चाहते हैं, ताकि आपको ऐसा ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोज इन फ्यूचर भी मिलता रहे। अगर आप एंजल वन के सभी सेगमेंट के ब्रोकरेज चार्जेस के बारे में जानना चाहते हैं, आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी जानने के बाद, तो उसके लिए ये वीडियो देख लेना। इसके अंदर मैंने सारी जानकारी आपके साथ शेयर की है।